हमें वो चाहिए, सरकार किसी की भी हो, हमारा डेली का यूज का सामान है, वो दाम कंट्रोल होना चाहिए, महंगाई कंट्रोल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई की जिनकी भी प्रधान नीतीश बाबू हो या तेजस्वी यादव हो या प्राइम मिनिस्टर हो, हमारा डेली का यूज का जो सामान है, लहसुन, प्याज, दाल, चावल, आटा, गैस, बिजली, इन दामों पे कंट्रोल होना चाहिए।
अभी महंगाई है कि नहीं?
नहीं, मैं मैं महंगाई नहीं है, इसलिए नहीं है कि मैं मेहनत करता हूँ, पर डे हर सामान खरीदता हूँ, नहीं मेहनत करेंगे हमारे लिए महंगाई है। तो तो रूस जापान का जो युद्ध हो रहा है, आपका वहाँ जो तेल महंगा होगा तो हमारी सरकार भी महंगा खरीदेगा तो महंगा बेचेगा।
क्या चाहते हो उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बने?
सपा की सरकार बननी चाहिए सर,
सपा की सरकार बननी चाहिए। सपा की सरकार बननी चाहिए।
क्योंकि उनका काम, उन्होंने काम जो करे हैं बहुत बढ़िया करे हैं।
तो तमाम जो लोग अभी कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश में महंगाई नहीं बढ़ी है, सब कुछ सही चल रहा है,
सबका अपना अपना मानना है, लेकिन सबको पता है कि महंगाई बढ़ रही है।
सबका अपना अपना मानना है।
जिसकी जै, जिसकी जैसी आमदनी है वो वैसा खर्चा करेगा भैया अपना।
और एक बात सुन लीजिए, आने वाले आप भी मीडिया से जुड़े हुए हैं,
ये ये हज़ार रुपये कमा रहे हैं तो हज़ार रुपये खर्च करेंगे, हम दो सौ कमा रहे हैं तो हम दो सौ में खुश हैं।
अभी जो अपने यहाँ गेल इंडिया का गैस पाइप का काम हो रहा है, ऐसा भी एक समय आ जाएगा कि जितनी भी ट्रक का कॉस्ट कम हो जाएगा, हमें 40 से 45 रुपये पर केजी गैस मिलेगा।
देखिए, Bihar की राजनीति में कहा जाता है कि लगातार उथल पुथल होती है। ऐसे में देखिए उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ, मतदान खत्म हो गया है, 10 तारीख को रिजल्ट आनी है। ऐसे में जो तमाम एग्जिट पोल है उसमें bjp की सरकार बनती दिखाई दे रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर के कहीं ना कहीं Bihar की सियासत भी लगातार गर्म होती रही है। तेजस्वी यादव ने बीते दिनों बयान दिया था अखिलेश यादव की सरकार 10 मार्च को आ रही है। ऐसे में हम पहुंचे हैं पटना एयरपोर्ट और पटना एयरपोर्ट पे देखिए यहाँ से बहुत लोग जाते भी हैं और यहाँ बहुत लोग आते भी हैं। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे 10 तारीख को उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार आ रही है, क्योंकि Bihar में जो लोग रहते हैं उत्तर प्रदेश से भी उनका नाता रहता है और जो उत्तर प्रदेश में लोग रहते हैं उनका भी नाता Bihar से पड़ोसी राज्य वाला नाता है। कई तो बेटी रोटी का भी सवाल बनता है। ऐसे में हम बात करने की कोशिश करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
ए के राज, अशोक कुमार हाँ जी, रूपसपुर।
ए के राज, कहाँ रहते हैं? रूपसपुर। ये बताइए कि उत्तर प्रदेश में 10 तारीख को किसकी सरकार बनते आप देखना चाहते हैं?
मैं इसके बारे में कुछ नहीं है, मैं एक जनता हूँ और इसके बारे में 10 तारीख के बाद ही पता लगेगा कि किन की सरकार बनेगी।
एग्जिट पोल में bjp की सरकार बनती दिखाई दे रही है।
वो तो शुरू से एग्जिट पोल वाला शो करता है कि कभी उसकी सरकार बनेगी, गिनती के बाद ही ना उसका निर्णय होगा कि किसका सरकार बनेगा।
आप क्या चाहते हैं ये बताइए।
मैं, मैं, मैं उन्हीं को चाहता हूं जो अच्छा काम करे। ठीक ना?
आपके लिए कौन अच्छा काम करेगा? सपा काम करेगी या bjp काम करेगी?
अभी फिर
आपके ये बताइए।
ये तो आने वाला वक्त में बताएगा, अभी कैसे आपको हम बता दें।
पाँच साल योगी जी, पाँच साल योगी जी उत्तर प्रदेश में रहे हैं।
और हम जी जी,
आ, उन्होंने कई बातों को लेकर के कहा है कि गुंडा राज हमने ख़त्म किया है। क्या लगता है फिर से योगी जी आएंगे या फिर जनता बदलाव चाहती है, जनता सपा को लाना चाह रही है?
तो ये तो आप UP के जनता से पूछेंगे, Bihar के जनता से कैसा क्वेश्चन कर रहे हैं आप?
तो Bihar की जनता को भी तो उसे कहीं ना कहीं फर्क पड़ता है लगाम कोई नहीं।
नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमारा स्टेट Bihar स्टेट है, पटना जिला है, और हम यही रिक्वेस्ट करते हैं, या तो आप थोड़ा सा मैं अलग रखें।
कैमरा के सामने आकर के आप बयान काहे बदल रहे हैं?
हाँ हाँ कैमरा नहीं नहीं, बयान बदल रहा हूँ ना, इसलिए हमें वो चाहिए, सरकार किसी की भी हो, हमारा डेली का यूज का सामान है, वो दाम कंट्रोल होना चाहिए, महंगाई कंट्रोल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई की जिनकी भी प्रधान नीतीश बाबू हो या तेजस्वी यादव हो या प्राइम मिनिस्टर हो, हमारा डेली का यूज का जो सामान है, लहसुन, प्याज, दाल, चावल, आटा, गैस, बिजली, इन दामों पे कंट्रोल होना चाहिए।
अच्छा, ये अभी महंगाई है कि नहीं?
नहीं, मैं मैं महंगाई नहीं है, इसलिए नहीं है कि मैं मेहनत करता हूँ, पर डे हर सामान खरीदता हूँ, नहीं मेहनत करेंगे हमारे लिए महंगाई है।
लोग कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का चुनाव को 10 तारीख को रिजल्ट आएगा, उसके बाद पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ जाएंगे, क्रूड ऑयल का इंटरनेशनल मार्केट में दाम ज़्यादा है, बढ़ गया है।
हाँ हाँ, तो तो रूस जापान का जो युद्ध हो रहा है, आपका वहाँ जो तेल महंगा होगा तो हमारी सरकार भी महंगा खरीदेगा तो महंगा बेचेगा।
एक महीना से लगातार वहाँ पे बढ़ोतरी हुई, लेकिन भारत सरकार के द्वारा इनको कम किया गया है। ये लोगों का कहना, विपक्ष का कहना है कि रोक के रखा गया है ताकि उत्तर प्रदेश चुनाव में इफेक्ट ना करे, वहाँ पे के जो जनता है ये ना सोचे कि महंगाई लगातार बढ़ रही है इसीलिए bjp को वोट ना करें। क्या आप ऐसा सोचते हैं क्या?
नहीं नहीं, जो अच्छे काम करते हैं उनको वोट देना चाहिए। अब पर्सनल क्या है कि महंगाई से कोई आदमी त्राहिमाम नहीं है। इन्हीं का रीजन में हम 130 का भी सरसों तेल लेते थे, आज 180 का ले रहा हूँ, लेकिन उतना मेहनत करता हूँ।
आपसे जल्दी बात करेंगे, सबसे पहले आपसे बात करें। क्या नाम हुआ आपका,
वीरेंद्र कुमार पासवान,
कहाँ रहते हैं आप?
कौशल नगर।
ये बताइए, 10 मार्च को उत्तर प्रदेश का रिजल्ट आना है, दो बड़ी पार्टी है, सपा है और bjp है, किसको चाहते, किसकी सरकार बने उत्तर प्रदेश में?
bjp का bjp का।
bjp का। bjp की सरकार क्यों चाहते हैं बने?
शुरू जब से इनकी सरकार आई है सारे अच्छे काम करते हुए आ रहा है, इसीलिए चाह रहे हैं।
हम्म, क्या क्या अच्छे काम उत्तर प्रदेश के आपको लगे? क्या क्या लगा?
जितने भी था सारे अच्छे काम कर रहे हैं वो तो।
सारे अच्छे काम कर रहे हैं।
हाँ
बेरोजगार तो लगातार वहाँ पे कह रहे परेशान हो रहे हैं,
अभी देख लीजिए ना, थोड़ा सा इधर भी बात कर लीजिए आप लोग
सर, कोई बेरोजगार नहीं, सब अच्छे कमा खा रहे, अच्छे रह रहे हैं bjp राज में।
सब अच्छे कमा खा रहे हैं।
हाँ।
और भी लोगों से हम बात करने की कोशिश करेंगे। इधर इधर आइए, भागिए मत, भागिए मत।
अपने bjp का बहुत बड़ा नेता है और सबसे अच्छे नेता है नितिन गडकरी।
हाँ,
दिल्ली टू बॉम्बे का जो रोड है आज 24 घंटा में सफ़र करते हैं, लेकिन वो जो ऐसा हाईवे बना रहे हैं कि आप 11 घंटे में सफ़र करेंगे दिल्ली टू बॉम्बे।
पेट्रोल डीजल रहेगा तब तो
क्यों नहीं रहेगा डीजल पेट्रोल? रूस तो महंगा होगा भाई मेरे।
महंगा हो जाएगा ना, लोग कह रहे हैं महंगा हो जाएगा।
पेट्रोल और डीजल से देश देश चल रहा है क्या सर?
आपका अरे कुछ बोलिए, अब उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार आ रही है?
हम लोग क्या बोलेंगे भाई? नहीं नहीं, किसी का भी आने दीजिए। कौन सा हम लोग काम करेंगे तो खाने को मिलेगा, नहीं करेंगे नहीं।
काम कर को मिलेगा। तो देखिए एयर पटना एयरपोर्ट का ये नज़ारा है। क्या नाम हुआ आपका?
जी मेरा नाम अब्दुल कादिर है।
कहाँ रहते हैं आप?
मैं दिल्ली रहता हूँ सर।
ये बताइए, उत्तर प्रदेश में दिल्ली रहते हैं, आपसे नज़दीकी राज्य Bihar में भी आप रह रहे हैं, आपसे नज़दीकी राज्य दोनों, कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश और Bihar में पड़ोसी राज्य भी है, दिल्ली भी पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश का। क्या चाहते हो उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बने?
सपा की सरकार बननी चाहिए सर,
सपा की सरकार बननी चाहिए। क्यों सपा की सरकार बननी चाहिए?
क्योंकि उनका काम, उन्होंने काम जो करे हैं बहुत बढ़िया करे हैं।
बढ़िया काम करे हैं।
जी।
bjp पाँच साल सरकार में रही है, आ, क्या लगता है bjp ने अच्छा काम नहीं किया है?
जी हमारी नज़र में तो बढ़िया काम करा नहीं, सिवाय महंगाई के अलावा कुछ नहीं दिखा।
आपकी नज़र में बढ़िया काम नहीं किया है। महंगाई के अलावा आपको कुछ नहीं दिखा।
जी।
तो तमाम जो लोग अभी कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश में महंगाई नहीं बढ़ी है, सब कुछ सही चल रहा है,
सबका अपना अपना मानना है, लेकिन सबको पता है कि महंगाई बढ़ रही है।
सबका अपना अपना मानना है, सबको पता है महंगाई बढ़ रही है।
जी बिल्कुल।
ये लोग कह रहे हैं कि हम 130 भी खाए थे, अभी 200 रुपये खा रहे हैं, महंगाई नहीं बढ़ रही है।
खुशी है।
जिसकी जै, जिसकी जैसी आमदनी है वो वैसा खर्चा करेगा भैया अपना।
सर जी एक बात सुन लीजिए, आने वाले आप भी मीडिया से जुड़े हुए हैं, हैं?
ये ये हज़ार रुपये कमा रहे हैं तो हज़ार रुपये खर्च करेंगे, हम दो सौ कमा रहे हैं तो हम दो सौ में खुश हैं।
अभी जो अपने यहाँ गेल इंडिया का गैस पाइप का काम हो रहा है, ऐसा भी एक समय आ जाएगा कि जितनी भी ट्रक का कॉस्ट कम हो जाएगा, हमें 40 से 45 रुपये पर केजी गैस मिलेगा। और हम ये भी चाहते हैं कि किसी के भी
ये कब होगा? 40 से 45 रुपये पर केजी।
जब ये सारा काम हो जाएगा, पाइप गैस पाइप का काम चल रहा है ना, हाँ जी हाँ, तो आपका ट्रक का कॉस्ट कम हो जाएगा, सिलेंडर का कॉस्ट कम हो जाएगा, हर कुछ सस्ता हो जाएगा।
क्या क्या काम हो जाएंगे? गैस पाइप का काम चल रहा है। हमारे दर्शक टेक्निक, अरे एक मिनट, हमारा हमारे जो दर्शक हैं वो टेक्निकली समझना चाहते हैं कि आप जो कह रहे हैं।
और टेक्निकली एक मिनट ना, सरकार जिनकी भी हो और जो अच्छे काम करेंगे, हमको एक हज़ार रुपया पैसा नहीं चाहिए, गेहूं चावल फ्री में नहीं चाहिए, जो पर डे का सामान का यूज है वो सस्ता कर दीजिए ना। सब जो रहेंगे सत्ता में बरकरार रहेंगे वो, चाहे वो नीतीश बाबू हो, लालू जी है या प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो। हमारा डेली का यूज को सामान सस्ता कर दीजिए, हमको फ्री ना एक हज़ार रुपया चाहिए, ना गेहूं चावल चाहिए, ना गैस सिलेंडर चाहिए, पर डे का सामान जो है सस्ता कर दिया जाए।
आखिरी बात बता दें, उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार?
ये तो आप उत्तर प्रदेश आपको जाना होगा, आप Bihar का
ये आखिरी आखिरी बार भी नहीं बोलेंगे क्योंकि कैमरे के
हाँ जी मैं, मैं अपना बताऊंगा ना, अब इनका तो बगल में क्या बुखार है मैं अपने कैसे बता दूं।
कैमरे के बाहर ये बहुत कुछ बोल रहे थे, जब कैमरे में आ गए तो डिप्लोमेटिक तरीके से जवाब देने लगे। आप बता दीजिए आखिरी बार।
bjp सर, हम तो खुल के बोल रहे हैं, चुरा के।
खुल बोल रहे हैं उत्तर प्रदेश में bjp की सरकार। अब तो बहरहाल 10 तारीख का हमें इंतज़ार है कि 10 तारीख को किसकी सरकार आएगी, लेकिन तमाम जो एग्जिट पोल हैं उसमें यही दिखाए जा रहे हैं bjp की सरकार उत्तर प्रदेश में फिर से वापस आ रही है। इस खबर में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।